E S three hundred H के कुछ negatives की बात करने वाले तो सबसे पहले जो इसका बड़ा नेगेटिव है वो है इसका इंजन। में आपको खाली 178 seventy eight B की पावर मिलती है और हाइब्रिड बैटरी के साथ ही 221 बी तक चला जाता है बट वो एक अप्रोप्रिएट पावर नहीं है सेगमेंट के हिसाब से, जहाँ की बी एमडब्ल्यू मर्सिडीज काफ़ी अच्छी पावर प्रोवाइड करे तो ये इसका एक सबसे बड़ा नेगेटिव है। दूसरा सबसे बड़ा नेगेटिव ये है कि इसमें कोई भी wireless Android Auto Apple CarPlay नहीं मिलता, आपको वायर ही लगानी पड़ेगी तब जाके मिलेगा। और ये भी अभी अपडेट में मिला, उससे पहले एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले था ही नहीं इस गाड़ी में तो ये एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है। अगर आप सत्तर पचहत्तर लाख की गाड़ी पे डाल रहे हो तो आपको वायरलेस एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले मिलना चाहिए। तीसरा डिसएडवांटेज जो है कि जो इसकी स्क्रीन है वो काफ़ी ज़्यादा एक कंफ्यूजिंग है मतलब इवन ब्लूटूथ कनेक्ट करने में आपको पाँच मिनट लग जाएँगे ढूँढने में कहाँ पे कैसे क्या करना है। इवन इतना बहुत इसमें काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न है। ये थोड़ा सा इसका हल्का सा और अच्छा किया जा सकता था, टच रिस्पॉन्स इसका ठीक है, अच्छा है, बट फीचर्स की कमी आपको स्क्रीन में ऑब्वियसली लग जाएगी। इवन ह्युंडई क्रेटा किया सेल्टॉस ऐसी गाड़ी में आपको इससे बेहतर एक स्क्रीन मिल जाती है। सो ये भी इसका काफ़ी बड़ा एक नेगेटिव है। नेगेटिव की बात करते हैं तो इसका इंटीरियर है वो अब कहीं ना कहीं आउटडेटेड फील होता है। अब इसको एक अपडेट की ज़रूरत है, जहाँ मर्सिडीज़ इतना अच्छा इंटीरियर देता है, बी एमडब्ल्यू ने भी अपनी स्क्रीन चेंज कर दी है, पूरा एक वन पीस दे दिया है। ऑडी का भी इतना अच्छा इंटीरियर आता है, जैगुआर का भी इतना अच्छा है, बट ये अब आउटडेटेड हो चुका है। ये ऐसा नहीं है कि प्रैक्टिकल नहीं है, बहुत प्रैक्टिकल इंटीरियर है, बट अब इसको अपडेट की ज़रूरत है। Lexus please update the interior now. एक और डिसएडवांटेज है कि आपको यहाँ पे मैनुअली सनब्लाइंड कंट्रोल करने पड़ते हैं, कोई भी आपको बटन्स नहीं दे रखे, स्विच नहीं दे रखे कंट्रोल करने के लिए, तो ये भी काफ़ी बड़ा डिसएडवांटेज है इस सेगमेंट में। कोई भी चाहेगा कि उसको एक स्विच वाले सनब्लाइंड मिले। रेयर में आपको हाँ स्विच के साथ मिलता है, बट यहाँ पे आपको वो चीज़ नहीं दे रखी है। काफ़ी ज़्यादा एक बहुत बड़ा वाला नेगेटिव है कि फ्रंट में आपको वेंटिलेटेड सीट्स, हीटेड सीट्स सब मिलता है, रेयर में आपको खाली हीटेड सीट्स दे रखी है इंडिया के हिसाब से, वो भी मतलब कोई लॉजिक ही नहीं। आप अगर इतनी अच्छी गाड़ी खरीदोगे जिसमें लेग स्पेस इतना अच्छा है, रियर कंफर्ट इतना अच्छा है, और उसमें आपको हीटेड सीट्स दे रखी है, वेंटिलेटेड सीट्स का ऑप्शन ही नहीं है, तो ये तो बहुत ही बुरा कर रखा है लेक्सस ने। So please improve on this point also Lexus.
की बात करें तो इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो भी इतना कुछ खास नहीं लगता है आपके अकॉर्डिंगली। सस्ती से सस्ती गाड़ी में भी अब बहुत अच्छा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दे रखा है। इसमें आप खाली तीन मोड्स के अकॉर्डिंग ही कलर चेंज करते हैं, जैसे स्पोर्ट्स मोड है, ये वाला इको मोड है, ये नॉर्मल मोड है, और इसमें भी इतनी सारी डिटेल्स नहीं है, जैसे नॉर्मल आपको डिटेल यहाँ पे मिलेगी, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग, यहाँ पे आपको हाइब्रिड का जो भी सिस्टम वर्किंग है वो आ रहा है, यहाँ पे इसका रेंज और रीसेट के बाद ये कितनी एवरेज स्पीड पे चली है। सो, इसमें इंफॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा कम है, उतनी इन्फॉर्मेशन नहीं जितनी एक इतनी अच्छी और इतनी महँगी गाड़ी में होनी चाहिए। और साइड में आप देख पा रहे हो यहाँ पे आपको फ्यूल और टेम्परेचर के लिए निडल्स दे रखी हैं, तो आधी ही स्क्रीन ये पूरी डिजिटल है, यहाँ पे आपको ये निडल पार्ट दे रखा है। तो ये भी इसका काफ़ी एक बड़ा डिसएडवांटेज मेरे को लगा। और गाड़ियों के
इस गाड़ी में आपको हेडसअप डिस्प्ले तो देखने को मिल जाता है, बट उसमें कोई भी मोड नहीं दे रखा है। अगर मैं आपको फोकस करके दिखाऊं तो ये खाली एक ही मोड के साथ आता है। इवन बेलेनो ग्लैंजा जैसी गाड़ी में भी आपको तीन चार मोड मिलते हैं। हेडसअप डिस्प्ले के डिस्प्ले को चेंज करने के लिए आपको अलग अलग लेआउट उसमें मिल जाते हैं, बट इसमें एक ही लेआउट आता है। तो
यार ये भी काफ़ी एक मिस आउट फीचर लग रहा है इसमें। अगर आप इतने सारे पैसे देते हो और आपको ऐसा कुछ इंटीरियर लेआउट मिल रहा है अच्छा लगता है ये भी बट अब इसको एक अपडेट की ज़रूरत है। काफ़ी जगह ये फीचर्स में लैक करती है but all over comfort practicality उसके मामले में देखा जाए तो कार काफ़ी अच्छी है। बट कहीं ना कहीं इसको काम करने की ज़रूरत है तो लेक्सस अगर आप वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ इसको इम्प्रूव करो। काफ़ी बड़े डिसएडवांटेज इस गाड़ी का है कि आपको इसमें 360 कैमरा नहीं मिलते, खाली फ्रंट में पार्किंग सेंसर्स दे रखे हैं और रियर में कैमरा विद सेंसर हैं। बट इतनी महँगी गाड़ी में आपको 360 कैमरा भी नहीं दे रखा है तो यार ये तो काफ़ी एक मतलब इतनी लंबी गाड़ी है, इतने अच्छे डायमेंशन है गाड़ी के और उसके लिए आपने 360 कैमरा नहीं दिया तो ये बात बनी नहीं रही है बिल्कुल भी। तो लेक्सस को हाँ इसमें 360 कैमरा ज़रूर से देना चाहिए।